जानिए पटना में क्या खुला रहेगा और क्या रहेगा बंद। पटना में एक बार फिर से lockdown कर दिया गया है। लोगों के मन में इस नए lockdown के बाद कई सवाल हैं। कोरोना के बढ़ते केस के बीच क्या करना है, कहाँ नहीं जाना है, ये सारे जवाब आपको यहीं मिलेंगे। पटना में 10 से 16 जुलाई तक lockdown रहेगा। सभी धार्मिक स्थल बंद रहेंगे, यानी मंदिर में पूजा बंद, मस्जिद में नमाज बंद, चर्च में प्रार्थना बंद और गुरुद्वारे में दर्शन बंद। सभी तरह की दुकान, मॉल, शॉपिंग मॉल आदि बंद रहेंगे। आवश्यक सेवा को छोड़ निजी ऑफिस बंद रहेंगे। गांधी मैदान सहित शहर के सभी पार्क बंद रहेंगे। मॉर्निंग वॉक पर रोक रहेगी। भवन निर्माण कार्य चालू रहेगा। संबंधित दुकानें नहीं खुलेंगी। किसी भी तरह के समारोह में जाने से पहले थाने की अनुमति जरूरी होगी। समारोह में अधिकतम 50 व्यक्ति ही शामिल हो सकेंगे। जिले की एंट्री और शहर के अंदर तगड़ी जांच। सभी लोगों को मास्क पहनना अनिवार्य किया गया। मुंगेर में आज से lockdown, केवल सुबह शाम दो घंटे के लिए खुलेंगी सब्जी मंडी। bihar के मुंगेर जिले में बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों को लेकर 10 से 16 जुलाई तक जिले में संपूर्ण lockdown घोषित कर दिया गया है। डीएम ने आदेश जारी करते हुए कहा कि lockdown के दौरान बहुत जरूरी होने पर मास्क लगाकर ही लोग अपने घरों से निकलें। जिले में वर्तमान में कुल 50 कंटेनमेंट जोन है, जिसमें 14 नगर निगम क्षेत्र में आते हैं। जिले में बढ़ रहे कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या को ध्यान में रखते हुए जिला प्रशासन ने 10 से 16 जुलाई के बीच जिले में संपूर्ण lockdown की घोषणा की। इस बारे में गुरुवार को घरों से नहीं निकले, घरों में रहें, सुरक्षित रहें। उपायुक्त महोदया गोड्डा किरण पासी के द्वारा आधिकारिक पुष्टि की गई है कि गोड्डा जिले में छह और कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। सिविल सर्जन गोड्डा के द्वारा जिले से कोरोना जांच हेतु भेजे गए सैंपल में से छह कोरोना पॉजिटिव होने की जानकारी पीएमसीएच धनबाद से मिली है। ज्ञात हो कि गोड्डा जिले में वर्तमान समय में कुल तेरह कोरोना पॉजिटिव मरीज केस सक्रिय हैं एवं एक कोरोना पॉजिटिव मरीज आज नेगेटिव रिपोर्ट आने के बाद सिकटिया स्थित क्वारंटाइन सेंटर से चौदह दिन के लिए होम क्वारंटाइन में भेज दिया गया है, जो कि बिल्कुल स्वस्थ है। उपायुक्त महोदय गोड्डा के द्वारा जिले वासियों से अपील की गई है कि कंटेनमेंट जोन में अपने घरों में ही रहें एवं अनावश्यक घरों से बाहर नहीं निकलें। मास्क पहने, साथ ही साथ सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें, अपने को सुरक्षित रखें एवं अपने परिवार को सुरक्षित रखें। जिला प्रशासन का सहयोग करें। पूर्णिया जिला अधिकारी राहुल कुमार के आदेशानुसार संपूर्ण पूर्णिया में 10 जुलाई से 16 जुलाई तक पूरी सख्ती के साथ रहेगा lockdown. लोगों को फिर से घरों में रहने की सलाह दी गई, केवल आवश्यक सेवाओं को ही बाहर जाने की अनुमति।
अनुमंडल क्षेत्र के कुसुम घाटी गांव में वज्रपात से दो महिलाओं की मौत। महागामा अनुमंडल क्षेत्र अंतर्गत ललमटिया थाना इलाके के कुसुम घाटी गांव में गुरुवार को तेज बारिश के बीच वज्रपात से इकतालीस वर्षीय धर्मी देवी पति रीतलाल शाह एवं बत्तीस वर्षीय तुल्ला देवी पति विष्णु शाह की मौत घटना स्थल पर ही हो गई। बताया जाता है कि दोनों महिला गांव के बगल बहियार में मवेशी चराने गई थीं, जहां वर्षा के तेज आवाज के साथ आवाज आकाशीय बिजली गिरी और दोनों महिलाएं उसकी चपेट में आ गईं। घटनास्थल पर ही दोनों की मौत हो गई। इधर घटना से गांव में कोहराम मच गया है। सूचना मिलते ही लोग घटनास्थल की ओर दौड़े। आनन फानन में दोनों महिलाओं के शवों को बहियार से उठाकर घर लाया गया। शवों को देखते ही परिजन दहाड़े मारकर रोने चिल्लाने लगे। कहलगांव विधानसभा चुनाव आते ही कहलगांव अनुमंडल अंतर्गत सनहौला प्रखंड के पूर्वी क्षेत्र प्रस्तावित प्रखंड सनोखर को स्वतंत्र प्रखंड बनाने के लिए क्षेत्र के सभी प्रतिनिधि और आमजन एकजुट होने लगे हैं। पिछले कई वर्षों से पूर्वी क्षेत्र के सभी गांव पंचायतों के लोग सनोखर को प्रखंड बनाने के लिए लगातार आवाज उठा रहे हैं। छोटे छोटे प्रखंड के कार्य को लेकर क्षेत्र के गरीब मजदूर किसानों को सनहौला जाना पड़ता है, जिससे समय के साथ साथ आर्थिक नुकसान भी होता है। प्रखंड कार्यालय दूर होने के कारण पूर्वी क्षेत्र विकास से कोसों दूर है।